नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा इस वीडियो में लेकर आई हूँ चैप्टर नंबर 8 11th class painting का नेक्स्ट सीरीज़ वीडियो, जिसके अंदर हम बात कर रहे हैं मंदिरों में मिले मूर्ति शिल्पों के बारे में जो आपके सिलेबस में है। दो मूर्ति शिल्प इससे पहली वीडियो में हम पढ़ चुके हैं, महेश मूर्ति जिसको त्रिमूर्ति बोला जाता है और गंगा का अवतरण जिसको अर्जुन का तप नाम से भी जाना जाता है। तो अब हम लेकर आए हैं यहाँ पर तीसरी मूर्ति, जो कि मैं आपको दिखा देती हूँ थोड़ा सा बड़ा करके। तो दोस्तों ये हमारा तीसरा मूर्ति शिल्प है जो हमको कंदरिया महादेव से मिला है और इसको माता लक्ष्मी और विष्णु जी की मूर्ति कहा जाता है। और इस मूर्ति का नाम है लक्ष्मी नारायण मूर्ति। पुरुष आकृति को नारायण और स्त्री को माता लक्ष्मी के रूप में यहाँ पर चित्रित किया गया है। मूर्ति शिल्प को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो बहुत सारे आभूषणों के साथ इस मूर्ति शिल्प को उकेरा गया है, जिसमें कि श्री हरि का सीधा हाथ खंडित है कोहनी से और माता का उल्टा हाथ भी नीचे से खंडित है। तो इसके अंदर माता ने मतलब माँ लक्ष्मी ने, स्त्री आकृति ने अपने सीधे हाथ को विष्णु जी के कंधे पर इस तरह से डाला हुआ है कि उनके शरीर में लय उत्पन्न हो गए हैं और आभूषण बहुत नीचे तक लटके हुए नजर आ रहे हैं, जो कि कमर तक जा रहे हैं। यहाँ तक कि उन्होंने शरीर के निचले हिस्से पर भी काफ़ी आभूषण पहने हैं। चित्र मूर्तिकार ने बारीक माहीन रेखाओं से इनके वस्त्रों को सुसज्जित किया हुआ है इनके शरीर पर, और माता के सर पर भी जूड़े में उन्होंने आभूषणों को चित्रित किया है और श्री हरि के सर पर बड़ा सा मुकुट उन्होंने दिखाया है। तो दोस्तों ये था कंदरिया महादेव में मिला मूर्ति शिल्प, जिसके अंदर लय, कोमलता और शांत भावों को दिखाया गया है। स्त्री आकृति यानी कि माता लक्ष्मी भगवान विष्णु की तरफ मुंह किए हुए उनको निहारती हुई प्रतीत होती हैं। दोस्तों ये 10वीं शताब्दी में बनाया गया मूर्ति शिल्प है और कंदरिया महादेव मंदिर से मिला है, जो कि खजुराहो में है, जो चंदेल शासकों ने बनवाए थे और खजुराहो मध्य प्रदेश में हमें देखने मिलता है। और अगर आप इस मूर्ति शिल्प को देखना चाहते हैं तो आप इसको राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में देख सकते हैं। आपका चौथा मूर्ति शिल्प है बेटा झांझर वादक, जो कि आपको मिला है कोणार्क मंदिर से, कोणार्क सूर्य मंदिर है। तो इस मूर्ति शिल्प को हम थोड़ा सा ऐसे बड़ा करके देख लेते हैं।
ये हमें कोणार्क सूर्य मंदिर से एक और मूर्ति शिल्प मिला है जो कि झांझर वादक नाम जिसको दिया गया है और कोणार्क उड़ीसा में है। ये भी चट्टान पर बनाया गया है। 13वीं शताब्दी के दौरान इस कोणार्क मंदिर का निर्माण किया गया था, जिसके अंदर इस मूर्ति शिल्प को उकेरा गया है और ये इस वक्त पुरातत्व विभाग के संरक्षण में है। अगर हम इस मूर्ति शिल्प को देखते हैं तो ये एक स्त्री आकृति है जिसके अंदर जो कि एक वाद्य यंत्र बजा रही है जिसको झांझर नाम दिया गया है और उस स्त्री आकृति का जो चेहरा है वो गोल है और उसको मुस्कुराते हुए मूर्तिकार ने चित्रित किया है। कानों में भारी झुमके उसने पहने हुए हैं और काफ़ी भारी आभूषण उसने अपने गले में, हाथों में पहने हुए हैं। शरीर के निचले भाग में उसने धोती पहनी हुई है और नीचे पैरों में मेखला भी उसने डाले हुए हैं। तो इस मूर्ति शिल्प के बारे में हम देख लेते हैं। थ्योरी क्या दी हुई है। स्त्री आकृति है, कोणार्क उड़ीसा में हमको मिली है। लोगों का स्वागत करते हुए इस मूर्ति शिल्प को बनाने का प्रयास किया गया है और झांझर नामक वाद्य यंत्र इस मूर्ति में वो स्त्री बजा रही है। उसने अपने दोनों हाथों को आगे बढ़ाया हुआ है। मूर्ति व पैर व टांगों की मुद्रा भी इस तरह की है कि मानो वह नृत्य कर रही है। उसके गले में, बाहों में, कलाई पर, हाथों में, उंगलियों में, पैरों में, कमर पे उसने आभूषण धारण किए हुए हैं। इसके अलावा मूर्ति की जो मुद्रा है वो आकर्षक है। खड़ी अवस्था में इस मूर्ति को बनाया गया है और गंग वंश के शासक नरसिंह प्रथम ने इस मंदिर का निर्माण कराया, जिसके अंदर इस मूर्ति का भी निर्माण हुआ और वो समय है 1238 से 58 ईस्वी। और इस मंदिर को काला पगोड़ा नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों, एक बात मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूँगी, हमारे भारतीय मूर्ति शिल्प में क्या है कि अधिकतर चाहे वो स्त्री आकृति है चाहे वो पुरुष आकृति है, शरीर के ऊपरी भाग पर उनको वस्त्र नहीं दिखाए गए हैं, सिर्फ शरीर के निचले भागों में उन्होंने वस्त्र धारण किए हुए हैं। लेकिन हमारे यहाँ की जो मूर्ति शिल्प हैं उन मूर्ति शिल्पों को अगर हम देखते हैं तो उनके फेस से, महिलाओं के फेस से मातृत्व भाव हमको झलकता है, क्योंकि हर स्त्री को माता की नज़र से देखने की हमारे यहाँ पर परंपरा है। तो इसलिए हमारे यहाँ की जो मूर्तियाँ हैं वो नग्न होते हुए भी वासना उनके अंदर हमें देखने के लिए नहीं मिलती। लेकिन अगर हम पश्चिमी सभ्यता की मूर्ति शिल्प को अगर हम देखते हैं तो वहाँ पर भी नग्न मूर्तियाँ चित्रित की गई हैं, बनाई गई हैं, लेकिन उनके अंदर एक वासना हमें देखने के लिए मिलती है। तो मूर्ति के अंदर जो भाव होते हैं वही उस मूर्ति के प्राण होते हैं और यही इन्हीं भावों के कारण, इन्हीं आत्मा के कारण हमारे यहाँ की जो मूर्ति कला है वो बहुत ही ज़्यादा फेमस रही है अपने आंतरिक भावों के कारण।
तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं हमारी नेक्स्ट मूर्ति शिल्प, जो कि आप वापस से देखेंगे, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। इस मूर्ति शिल्प का नाम है माँ और बच्चा। देखने में कितनी सुंदर ये मूर्ति लग रही है। अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर एक स्त्री आकृति को दिखाया गया है और उसने अपने गोद में एक बच्चे को ले रखा है और स्त्री पूरी तरह से मतलब एक प्रजनन या फिर का प्रतीक एक यहाँ पर दिखाई गई है, जो कि सृष्टि को एक तरह से बढ़ा रही है, क्योंकि उसके चारों तरफ बेल बनी हुई है और उस बेल में आम लटके हुए हमको दिखाए हुए हैं और पास में एक नग्न बच्चा उनकी गोद में है जो कि उन आमों के साथ खेलता हुआ प्रतीत होता है और उस बच्चे का एक हाथ अपनी माता के वक्ष पर भी है, जिससे कि प्रतीत होता है कि वो भूखा है और उसको भूख लग रही है और माँ उसको पोषित करती हुई नजर आ रही है। सर पर मुकुट है, गले में लंबे लंबे हार आभूषण उन्होंने पहने हुए हैं, शरीर के निचले भाग पर धोती पहनी हुई है और वो एक पुरुष आकृति जो कि एक दैत्य समान दिख रहा है उसके ऊपर बैठी हुई भी नजर आती है। एक बार हम इस मूर्ति शिल्प के बारे में पढ़ लेते हैं। तो ये दिलवाड़ा माउंट आबू राजस्थान में दिलवाड़ा मंदिर है, जिसको हम जैन मंदिर बोलते हैं, और ये माउंट आबू राजस्थान में है। यहाँ पर इस मूर्ति को केरा गया है और ये सफ़ेद संगमरमर में है, 13वीं शताब्दी में है और पुरातत्व विभाग के संरक्षण में है। तो माउंट आबू राजस्थान के विमल शाह मंदिर के छत के एक कोने में इस मूर्ति शिल्प को बनाया गया है और ये मूर्ति शिल्प आदिनाथ को समर्पित मंदिर में है और जिन्हें विमल शाह के नाम से भी जाना जाता था। और ये मातृदेवी, जैन संप्रदाय की मातृदेवी अंबिका को एक शिशु का पोषण करते हुए इस मूर्ति में दिखाया गया है। माँ और बच्चे के बीच असीम प्रेम और मातृत्व को यहाँ पर दिखाया गया है। मूर्ति के दाहिने हाथ में 3 पके हुए आमों के गुच्छे तथा बाएं हाथ से गोद में बैठे हुए शिशु को पकड़े हुए दिखाया गया है। मूर्ति के बाएं पैर के पास एक दूसरे बच्चे को खड़े हुए दिखाया गया है। विशिष्ट मुद्रा में सिंह पर सवार इस मूर्ति को दिखाया गया है और फलों से लदे हुए आम का वृक्ष इसके चारों तरफ दिखाया गया है। सर पर मुकुट, गले में, बाजुओं में, कलाई पर आभूषण उन्होंने धारण किया हुआ है। ममतामयी, स्नेही, शांत, सौम्य भाव उनके चेहरे से हमें देखने मिलता है और उनके शरीर में घुमाव, लय को दिखाया गया है। तो दोस्तों मैंने आपको लगभग सारी चीज़ें इस मूर्ति शिल्प को देख करके लगभग बता दी हैं और आप लोग भी इस मूर्ति शिल्प को ध्यान से देखिए। बहुत सुंदर मूर्ति शिल्प ये मुझे नज़र आ रहा है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से शायद ये आपका लास्ट मूर्ति शिल्प था। तो ये जो 5 मूर्ति शिल्प हैं वो आपके सिलेबस में हैं, जिसको हम मंदिर वास्तुकला के अंदर पढ़ रहे हैं। सबसे पहला हमने पढ़ा था महाबलीपुरम के रथ मंदिर से जो हमें मिला था गंगा का अवतरण, जिसको हम अर्जुन का तप नाम से जानते हैं। दूसरा त्रिमूर्ति, जिसको हम महेश मूर्ति भी बोलते हैं, जो हमें एलिफेंटा से मिला था। तीसरा था हमारा एक मूर्ति शिल्प आपका कोणार्क मंदिर से हमने झांझर वादक पढ़ा है, और एक हमने पढ़ा है ये माँ और बच्चा। इसके अलावा एक मूर्ति शिल्प हमने और पढ़ा है, हाँ, ये लक्ष्मी नारायण, जो हमको कहाँ से मिले हैं, कंदरिया महादेव से। तो इस तरह से हमारे 5 मूर्ति शिल्प हमारे सिलेबस में हैं। तो आशा करती हूँ आपको ये अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बने रहें मेरे साथ इस तरह की और वीडियोस को देखने के लिए।